Hello everyone, welcome back to your own channel. आज हम करने जा रहे हैं आपकी वर्कशीट नंबर टेन क्लास टेंथ के लिए, हमारे सब्जेक्ट साइंस डे 28 जुलाई के लिए। तो चलिए शुरू करते हैं। आज का जो टॉपिक है हमारा वो है magnet. What is magnet? Magnet होती क्या है ये तो सबको पता होगा, जिसको हम हिंदी में बोलते हैं चुंबक, है ना, वो होती है मैग्नेट। तो चुंबक का तो आप सब लोगों को पता है, बहुत इंटरेस्टिंग, आप बहुत सारे गेम्स खेलते हो बचपन में इसके साथ, है ना, सब बच्चों के पास मिलेगी बचपन में ये मैग्नेट, है ना। तो देखो मैग्नेट होता क्या है, बस ये मैग्नेट क्या है, एक पीस ऑफ आयरन या स्टील एक्सेट्रा है, ठीक है, लोहे का या स्टील का कोई एक पीस है, टुकड़ा है, जो अट्रैक्ट करता है अदर मेटल ऑब्जेक्ट्स को, जो बाकी जो मेटल्स है उनको अपनी तरफ खींचता है। It create an invisible field around itself. ये अपने आसपास क्या बना लेता है, इनविजिबल जो दिखता नहीं है ऐसा एक फील्ड बना लेता है, ठीक है। इस फील्ड, ये इस फील्ड में क्या होता है, इस फील्ड के अंदर जो भी कुछ रखा होता है मेटल्स की तरह, जैसे आयरन, कोबाल्ट, निकल वगैरह, निकल वगैरह, और या फिर कोई और मैग्नेट रखी है, तो इस फील्ड के अंदर रखी है, तो वो क्या करता है, उसको अट्रैक्ट कर लेता है, अपने पास खींचता है, ठीक है। जो प्रेजेंस है मैग्नेटिक फील्ड की is why you can shut refrigerator door automatically with magnets. इसी कारण जो रेफ्रिजरेटर फ्रिज है आपका, उसको थोड़ा सा करीब लाओगे तो अपने आप बंद हो जाता है। क्यों हो जाता है? इस मैग्नेटिक फील्ड की वजह से ही ये सारा जो सिस्टम है मैग्नेटिक, जो अपने आप डोर बंद हो जाता है फ्रिज का, रेफ्रिजरेटर का, इसी वजह से होता है, ठीक है। उसके अंदर मैग्नेट फिट होती है, ठीक है। तो यहाँ पे इसलिए वो क्या करता है, उसको अट्रैक्ट कर लेता है। जो डोर होता है उसके अंदर भी होती है, तो वो उसको अट्रैक्ट कर लेता है। जैसे यहाँ पे आपको शो हो रहा है, मैं दिखा देती हूँ। ये क्या है, एक मैग्नेट है, ये उसका नॉर्थ पोल है, ये उसका साउथ पोल है। ये क्या करता है, इस तरीके से मैग्नेट फील्ड बनता जाता है, ऐसे जैसे ये बन रहा है, ठीक है। जहाँ तक ये फैला है उतने एरिया में। अब ये थोड़ी है कि आप एक रूम में मैग्नेट रख दो, दूसरे रूम तक क्या वो मैग्नेट, दूसरे रूम में मैंने रखा है कि जैसे दूसरे रूम में मैंने रख दिया आयरन, उसको तो नहीं अट्रैक्ट करेगा ना वो। क्यों नहीं करेगा? क्योंकि वहाँ तक उसका मैग्नेटिक फील्ड नहीं है। जहाँ तक उसका मैग्नेटिक फील्ड है, जिस दूरी तक, वो वहाँ तक ही उसको खींच पाएगा। ज़्यादा दूर रखोगे तो वो उसको नहीं खींच पाएगा। तो जितने एरिया तक वो खींच पाता है वो उसका मैग्नेटिक फील्ड होता है, ठीक है। चलो, तो एक मैग्नेटिक फील्ड क्या है, is concentrated around the ends of the magnets. वो क्या होता है, जो मैग्नेट के जो ये एंड है यहाँ पे वो बना होता है, ऐसे कंस्ट्रक्ट, मतलब इस तरीके से बना होता है, इधर नॉर्थ पोल पे भी और साउथ पोल दोनों पे ही क्या होता है, कंसंट्रेटेड होता है, घिरा होता है। These ends are called poles, और इनको हम क्या बोलते हैं, पोल्स बोलते हैं इन एंड्स को, जहाँ पे ही खत्म होती है मैग्नेट। जो मैग्नेट्स होते हैं उसके दो पोल्स होते हैं सभी के सभी, नॉर्थ पोल और साउथ पोल। जितनी भी मैग्नेट्स होती हैं सबके दो पोल होते हैं, नॉर्थ और साउथ पोल। आप फील कर सकते हो मैग्नेटिक फोर्स को, अगर आप क्या करो, दो मैग्नेट्स को पकड़ो और उनको एक एक दूसरे के पास लेकर आओ, बिल्कुल आप क्या देखोगे, जो पोल्स अपोजिट है, अगर आपने एक पोल लिया नॉर्थ और एक पोल लिया साउथ, अगर आप इन दोनों को पास में एक दूसरे के पास लेकर आ रहे हो तो आप फील करोगे कि ये अट्रैक्ट कर रही है एक दूसरे को, ठीक है, ये एक दूसरे को क्या कर रही है, खींच रही हैं। लेकिन अगर पोल्स आइडेंटिकल है, मतलब साउथ को साउथ से लाओ के पास लाओगे, नॉर्थ को नॉर्थ पोल से लाओगे, तो आप फील करोगे कि जो मैग्नेट है वो रिपेल कर रही है, मतलब उसको क्या कर रही है, दूर की तरफ एक दूसरे को धक्का दे रही है पीछे उल्टा, ठीक है, इसको आपस में चिपकने की बजाय एक दूसरे से दूर दूर जा रही है, ऐसा आप फील करोगे, ठीक है।
नेक्स्ट है अर्थ इज़ जायंट मैग्नेट. जो अर्थ है वो भी एक बहुत बड़ी चुंबक है। क्यों है? क्योंकि जो प्लेनेट का जो कोर है, जो बनी हुई है अंदर जो मैग्नेट, उसमें क्या होता है? Consist mostly of iron. Iron हमें कहाँ से मिलता है? जो ओर्स होते हैं, मिनरल सोर्स वगैरह होती है, हमें ज़मीन में से ही मिलते हैं ना। तो अर्थ के अंदर बहुत सारा आयरन है, तो जो अर्थ का मैग्नेटिक फील्ड है वो फैला हुआ है पूरे प्लेनेट के अराउंड, ठीक है ना, पूरे प्लेनेट के अराउंड ये फैला हुआ है और ये फील्ड बहुत स्ट्रॉन्गर है, बहुत स्ट्रॉन्ग है ये नॉर्थ और साउथ पोल के पास, यहाँ और यहाँ, ये नॉर्थ पोल है, ये साउथ पोल है, इसके पास ये फील्ड बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, इसीलिए जो अर्थ है वो एक बहुत बड़ी चुंबक उसको हम बोल सकते हैं, ठीक है। चलिए अब चलते हैं हमारे क्वेश्चन आंसर्स पे। तो आज की वर्कशीट में आपके ये फोर क्वेश्चंस दिए हुए हैं, जिसको, जिसमें आपके पहले तीन तो क्वेश्चन आंसर्स हैं और फोर्थ वाला आपका ये फिल इन द ब्लैंक्स है जिसको हम फिल कर लेंगे, ठीक है। चलिए अब सबके आंसर्स पे आते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है magnets attract certain metals, name those metals. जो मैग्नेट है वो कुछ मेटल्स को अपनी तरफ खींचती है। कौन से कौन से हैं वो मेटल्स? तो आप लिख सकते हो आयरन, कोबाल्ट, निकल, ठीक है। ये मेटल्स है जिनको जो मैग्नेट है, चुंबक है, अपनी तरफ खींचती है। क्वेश्चन नंबर वन हो गया। Now move to our question number two. Second question है earth is a giant magnet how. जो अर्थ एक वो बहुत बड़ी चुंबक है, कैसे? तो आप बोलोगे earth is a giant magnet, earth एक बहुत बड़ी चुंबक है बिकॉज इस, क्योंकि the planet's core consist mostly of iron. जो प्लैनेट का कोर है अंदर जो है वो बिल्कुल ज़्यादातर किसका है? आयरन है उसके अंदर बहुत ज़्यादा। तो अर्थ का जो मैग्नेटिक फील्ड है, earth magnetic field stretches around the planet. ये क्या है? स्ट्रेच करता है पूरे प्लैनेट के, जो पूरा पृथ्वी है हमारी उसके चारों तरफ ये मैग्नेटिक फील्ड बनाता है। और ये फील्ड बहुत स्ट्रॉन्ग होता है कहाँ पे? अ, जो नॉर्थ और साउथ पोल है वहाँ पे। The field is strongest near earth north pole and south pole, ठीक है। इसीलिए जो अर्थ है वो एक जायंट मैग्नेट है। क्लियर? तो ये हो गया हमारा question number two. Now move to our question number three. Question three is draw a magnet with its two poles. आपको दो, अ, मैग्नेट बनानी है दो पोल्स। एक तो मैंने ये बना रखी है, इसमें मैंने दिखा दिया ये आपकी मैग्नेट है, ये नॉर्थ पोल है, ये साउथ पोल है, लेकिन इसमें जो ये फील्ड है ये भी आपको शो करना है, तो मैंने दोनों बना दिए। यहाँ पे क्या करते हैं, नॉर्थ से साउथ जा रहा है, इस, ठीक है, इस तरफ एरो है, नॉर्थ से साउथ। कैसे बनाओगे? देखो नॉर्थ से साउथ और ऐसे एरो बना दो, फिर यहाँ पे बना दो ऐसे एरो, फिर यहाँ बना दो ऐसे, इधर से तो जा रहा है, इधर से आएगा इस तरफ एरो, ठीक है, इस तरफ ऐसे, इस तरफ ऐसे बना दो बस, ठीक है, ये बन गया बस आपका। तो ये डायग्राम बस यही बना हुआ है यहाँ पे, आ गया समझ? तो ये हो गया हमारा question number three. Now last question of our worksheet fourth is complete the sentence with appropriate words. आपको दो वर्ड्स दिए हुए हैं, अट्रैक्ट एंड रिपल, रिपेल, इनके अकॉर्डिंग आपको यहाँ पे fill in the blanks fill करने हैं। जैसे like poles dash each other, like poles है जो एक जैसे, मान लो नॉर्थ से नॉर्थ को अगर मिलवाएं, साउथ को साउथ से, लाइक क्या होते हैं एक जैसे, एक जैसे पोल्स आपस में क्या करते हैं, अट्रैक्ट या रिपेल, रिपेल करते हैं, एक दूसरे से दूर भागते हैं। Whereas unlike poles dash each other, unlike poles जैसे नॉर्थ से साउथ, साउथ से नॉर्थ, ये क्या करेंगे दूसरे को ये एक दूसरे को अट्रैक्ट करेंगे, एक दूसरे से चिपकेंगे। तो ये क्या करेगा? Whereas unlike poles attract each other ठीक है? तो चार क्वेश्चन ही थे आपकी वर्कशीट में, चारों हमने कंप्लीट कर लिए। आई होप आपको चारों क्वेश्चंस अच्छे से समझ में आ गए हैं, कोई भी डाउट है किसी भी क्वेश्चन में तो या पूरी वर्कशीट में तो कमेंट सेक्शन में आप मुझसे पूछ सकते हैं। और अगर आपको लेक्चर अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, वीडियो को लाइक कर सकते हैं। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care, bye bye.